Hello everyone, तो आप सब का स्वाव गयता हमारे चैनल Edutainment Hub में तो आज के 10 daily uses English word तो आज का हमारा सबसे पहला कोस्टे ने आँख उठाना या बुरी नजर डालना तो आपके पास अब सिर्फ 5 सेकेंड का समय है जवाब देने के लिए तो इसका जवाब है 2 cost an ab lies अब हमारा question number 2 है आकास पताल एक करना तो आपके पास अब सिर्फ 5 सेकेंड का समय है जवाब देने के लिए अगर आप लोग को इसका जवाब पता है तो comment में फटा फट से जवाब बताए तो इसका जवाब है 2 move heaven and earth तो अब हमारा question number 3 है आपे से बाहर होना तो आपके पास अब सिर्फ 5 सेकेंड का समय है जवाब देने के लिए तो इसका जवाब है 2 be out of temper अब हमारा question number 4 है कचूमर निकलना या बुरी तरह पिटना तो आपके पास अब सिर्फ 5 सेकेंड का समय है जवाब देने के लिए अगर आप लोगों को इसका जवाब पता है तो कमेंट में फटा फट से जवाब बताए तो इसका जवाब है 2 be out black and blue अब हमारा question number 5 है कान भरना तो आपके पास अब सिर्फ 5 सेकेंड का समय है जवाब देने के लिए अगर आप लोगों को इसका जवाब पता है तो कमेंट में फटा फट से जवाब बता है तो इसका जवाब है 2 poison once years अब हमारा question number 6 है कान पर जू ना रेंग ना इसका जवाब देने के लिए आपके पास सिर्फ 5 सेकेंड का समय है तो इसका जवाब है 2 turn A deaf ear अब हमारा question number 7 है किताब का कीडा होना तो आपके पास सिर्फ 5 सेकेंड का समय है जवाब देने के लिए तो इसका जवाब है 2 B A bookworm अब हमारा question number 8 है दुवीदा में होना तो आपके पास सिर्फ 5 सेकेंड का समय है जवाब देने के लिए तो इसका जवाब है तो बी इन ए फिक्स अब हमारा question number 9 है जूता बहाना तो आपके पास अब सिर्फ 5 seconds का समय है जवाब देने के लिए तो इसका जवाब है हमारा question number 10 आज का last question इधर उदर की हम हाँ करना तो आपके पास अब सिर्फ 5 सेकंड का समय है जवाब देने के लिए तो इसका जवाब है तो इसका जवाब है तो यह थे आज के हमारे 10 डेली उसे इंग्लिस वर्ड तो आई होप कि आप लोगों ने खुद को रेंग किया होगा और कमेंट में बताया होगा कि आप लोगों को कितने कोशन के अंसर पता है तो ऐसे यूसफुल कॉंटेंट के ज़रूर करें जिससे कि ऐसे यूसफुल कॉंटेंट जब भी आते हैं तो आपके पास टाइम टो टाइम पहुंशते रहें तो अब हम मिलेंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तो लिए बाए टेक्टियो